हेग आईस कैसे हैं आप सब तो आज हमार पास फाइनली मोटो वन फीजिन प्लस का रीटेल बोक्स डिलिवर हो चुका है जो के हमने फ्लिपकार्ट से ओडर किया है फोन के बोक्स के पीछे कुछ स्प्रस्फिकिशन से लिखी गई है जैसके स्नैप्रेगन 730G प्रोसेसर, 64 मेगापसल का कैमरा आपको देखने के लिए मिलेगा और काफी सारी चीजें हैं जो बोक्स के साइट्स पर मेंचन की गई है जल्दी से बोक्स को ओपन करेंगे मैं आपको दिखाऊंगा बोक्स में क्या-क्या देखने के लिए मिलता है फर्स्ट इंप्रेशन शेयर करूँगा कि पहली बार देखने में फोन कैसा दिखता है और उसी के साथ कुछ जरूरी चीजें फोन के बारे में आपको बता दूँगा इस लाल बटन को दबाएं अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और हमारी हर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें बोक्स अगर आप ओपन करेंगे तो जनरली जैसे आजकर बोक्सिस खुलते हैं उससे थोड़ा सा डिफरेंट है मोट्रोला के फोन्स जनरली ऐसे बोक्सिस में आते हैं और जैसे ही फोन को बाहर निकालते हैं फोन दिखने में काफी सुन्दर सा दिखता है प्लास्टिक का सिलिकोन कवर है जो कि थोड़ा पतला सा है और कौल्टी उतनी भी अच्छी नहीं है लेकिन कुछ दिनों के लिए आप यूज़ कर सकते हैं जब तक आप कोई नया कवर नहीं खरीते हैं और फोन की अगर आप बात करें थोड़ा सा हेफ्टी लगता है फोन पकड़ने में लेकिन अगर आप देखेंगे काफी सुन्दर सा दिखता है प्लास्टिक बिल्ड है और यहां पर फोन को एक बर साइट पर रखते हैं वापीस आएंगे बोक्स कंटेंट्स दिखाता और टाइप A to टाइप C केबल है मतब टाइप C पोर्ट एट लिस्ट आपको इस फोन में एक अच्छी चीज़ देखने के लिए मिल जाती है बोक्स कंटेंट्स जल्दी से साइट पर रखते हैं वापीस से फोन पर आते हैं और जैसा के मैंने आपको पहले ही बताया फोन द पूरा clean रखा गया है उपर की तरफ pop-up camera आपको देखने के लिए मिलता है और एक sim tray है जो के hybrid solution के साथ आता है मतब dedicated card आप यहां पर use नहीं कर पाएंगे हालां कि एक ही variant जो phone का है 128GB storage के साथ आता है जो के काफी होना चाहिए नीचे की तरफ एक loudspeaker grill है type C port है 3.5M audio jack है और primary microphone है phone के पीछे अगर आप देखेंगे सुन्दर से एक pattern वाला design है moto का symbol है जिसके उपर fingerprint sensor भी दिया गया है और quad rear cameras है जहां पर main camera जो हो 64MP का है 8MP का ultra wide sensor है 5MP का macro और 2MP का depth sensor है phone के आगे की तरफ एक loudspeaker के साथ साथ आपको 6.5 इंचिस का full HD plus IPS LCD display देखने के लिए मिलता है जिस camera यहां पर आपको pop-up camera देखने के लिए मिलता है जो के 16MP का दिया गया है चलिए जल्दी से चलते हैं वापिस phone पर phone को मैंने setup कर दिया है और यहां पर आप देखेंगे बिल्कुल stock android जैसा यह दिखता है हाला के moto के कुछ applications या फिर मैं बोलूं कुछ features आपको देखने के लि features भी आपको मिलते हैं जो कि मैं tips and tricks वाली वीडियो में काफी छे से explain करूँगा उसी के साथ अगर आप moto display देखेंगे इस phone में वो भी काफी सुन्दर दिखता है जो भी notifications है आप low screen से देख सकते हैं और एक ambient display जैसा feature है जो कि आपको generally super AMOLED displays में देखने के लिए मिलता है फोन का security patches phone में आपको दिया गया है storage की बात करें तो 128 GB में से 13.72 GB used है जो के काफी कम है और क्यूंकि यहां पर कोई customized skin नहीं है तो storage जो हो काफी कम use किया हुआ है camera app में अगर आप जल्दी से चल जाएंगे तो आप देखेंगे again जो काफी simple सा एक look आपको देखने के लिए मिलेग और यहां पर काफी सारे modes भी है जो के again मैं अच्छे से explain करूंगा अपनी tips and tricks वादी वीडियो में अभी के लिए fingerprint sensor पर चलते हैं fingerprint sensor अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छे से काम करता है अगर मैं accuracy की बात करूं लेकिन speed अगर आप देखेंगे उतनी जादा नहीं है Google Assistant में जा सकते हैं पोप अप कैमरा की बात करें तो इस रिके का कुछ दिखता है अगर आप इसको बार बार उपर नीचे करते हैं तो speed उतनी भी जादा नहीं है लेकिन कुछ extra lighting effects वगरा अट नहीं किये गए हैं पीछे से अगर आप देखें तो यह कुछ इस रिके का दिख करना मत फूरीगा कुछ स्वाल जहां में नीचे क्मेंट से पता सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत फूरीगा आगे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो